हेलो दोस्ते तो मैं हूँ आपका होस्ट प्रतिक और आप लोग देख रहे हैं GameStop YouTube चैनल जहां आप लोग करते हैं गेमिंग की बात मेरे साथ और आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ Free Games हाँ ये बात में चान रहा हूँ कि Free Games सुनता ही आप लोग की दिमाग में आता है कि बाई बेकार की चीज होगी प्री में कोई अची चीज नहीं मलती है लेकिन ऐसार नहीं है या आच में आप लोग को बताऊंगा प्री इंवाट कर रहा हूँ और उस वरे से मेरी आवाज आप लोगो खराब लग सकती है तो डील विद इट मैं पूरी कुशिश करूंगा अपना बैस्क देने की और इसी बात पर जो फर्स्ट केम निकल कर गया आता है वो है यहाँ एक तरीके से हम लोग इतिहास कार की भूमी का निभाते हैं और ऐसी ऐसी आर्केलोजिकल साइट्स को डिसकोवर करते हैं जो दुनिया का रहस से चुपाई हुए है हाँ वो बात अलग है कि एक सुन्द लड़की है फोटनाइट वाले कुछ ऐसे रहसे और राज है जो कि सभी लोग के सामने आने चाहिए लेकिन वो उन जगाओं में दफन होकर रह चुके हैं अब ये हमारा करतव ये बनता है कि हम exploration करें और उनसे गाओं को डून करके वो सत्य सबके सामने लाएं जिसमें हमारी मदद करेंगे time reversing equipment और सिरुफ इतना ही नहीं गेम की जो graphics से आसपास का जो environment है जो locations दिखाई गई है वो बहुत ही प्यारी है और तो और गेम का size भी जादा नहीं है उपर से system requirements भी काफी कम है सो गर आप लोग एक adventures training पर जाना चाहते हैं जहां आप लोग काफी सारे mysteries को solve करें अब तो आप लोग को ये game ज़रूर खेलना चाहिए और इसी के साथ naturally बढ़ती है और बात करते है हमारी वीडियो के second game की चुकी है Arid क्या आप लोग जानते है Arid शब्दकारत क्या है एक ऐसी जगा जहां सूखा पड़ा हो और बिलकुल ना के बराबर या फिर बारिश होती ही ना हो सो आप लोग समझी गए होंगे कि कितनी मुश्किल जर्णी पर हम लोग जाने वाले हैं ये एक free survival game है जिसको बनाया है एक student made Breda University के गेम पूरे दरीकिस से open world होगा हर पल आप लोग चुनोतियों का सामना करेंगे कदम कदम पर आपके परिशा ली जाएगी day and night का time cycle आप लोगो देखने के level जाएगा अंधेरी गुफाव में जाएंगे खाने की तलाश करेंगे गेम की ग्राफिक्स अच्छी है और minimum system requirements आप लोगों के सामने हैं और अब वक्त है हमारी third game के लेकिन उससे पहले एक like तो बनता है कर दिया तो चले बात करते है third game के जोकी है वीन वैसे तो अभी भी game developers इस game के उपर पूरी मशक्कत और महेनत से काम कर रहे हैं लेकिन अगर आप चाहें तो इसका free demo version चेक आउट कर सकते हो ये post-apocalyptic survival multiplayer sandbox scheme है हाँ आप एक बात जान रहा हूँ कि इतने सारे term सुन करके आप लोग confused रिरूर हुए होंगे लेकिन जब आगे देखेंगे तो सब समझाओगे जैसे यहाँ पर हम लोग को survive कर रहा होगा उसके लिए आसपास की surroundings को explore करेंगे और जरूरी सामान और supplies को collect करके लाएंगे साथ ही ग्राफ्ट करेंगे सरूरी items और tools को abandoned buildings को भी चेक करेंगे जरूरी सामान की दिलाश में अपने घर को protected करेंगे zombies न खतरना creatures से गेम की जो graphics से वो अची है गेम को mechanics काफी सता improved है AI से रणना काफी मुश्किल हो जाता है और यहाँ पर dynamic surroundings आपको देखने के लिए मिलेंगी साथ ही गेम की minimum system requirements आप लोगों के सामने है और अब बात पते है fourth game की जो है world war 3 पता नहीं game developers world war 3 क्यों कराना जाते है मैं दो इस thought game बिल्कु लगी इंस्टर हूँगा हलाकि यह game है तो इसको game की तरह ही लेना चाहिए और अफानल यह इसको free कर दिया गया है तो इस monkey को मुझे तो नहीं लगता आप लोग छोड़ना चाहेंगे चाहिए इस first person shooter को try कीचे जहां पर एक असली युद्ध के अंदर लड़ाई करना क्या होता है आपको वो देखने के लिए मिलेगा जी हाँ दोस्तो world war 1 और world war 2 के events को दिहाल में रखते हुए इस game के action को बनाया गया है यानि की मामला बहुत तगड़ा है खतरनाग action देखने के लिए मिल चाहेगा और सिर्व इतना ही नहीं आप लोग different different locations लाइक वाट्सो बर्लेन मॉस्कों में जाकर के युद्ध को लड़ेंगे गेम की system requirements ये रही और गेम की graphic speak काफी अच्छी है अब ही थोड़ी देर पहले तक ही तो हम लोग लड़ाई की बाते कर रहे थे और finally छो हमारा last game है वो भी लड़ाई पर ही based है लेकिन ये मस सूचेगा कि ये game किसी भी तरीके से उसे कम है in fact आप लोग को one step आगी ही देखने के लिए मिलेगा चाहे फिर बातो इस game के combat की या फिर graphics की जैसे यहाँ आप लोग को hundreds of soldiers, armored vehicles and aircraft टेखने के लेमिल चाहेंगे हर एक लड़ाई में और ये तो कुछ में दी अभी हाली में इस game ने अपनी popularity भी पकड़ी है तो सादर से सादर लोग इस game को खेलना चाहते है सो आप लोग इस टीज को वेट करें हो जाए इस game को ट्राइकीचे सो मेरी भाई यो यह थी हमारी अची वीडियो आप लोग अची लगयों कि अगर इस वीडियो को फुल सपोर्ट करते हो कर देना सपोर्ट मैं दूसरे वीडियो में और भी अच्छे फ्री गेम्स लेकर गया हूंगा इसके तरीके से देखतरी है गेमस्टॉक यडिव चनल को मलता गौनी वीडियो में दबते के लिए बाई बाई